क्या मृत्यू के बाद भी जीवन होता है और सन्यास के लिए सही उम्र क्या है? सन्यास या ब्रह्मचर्य शब्दकार्थ है, दिविता के पत पर होना, तो सही उम्र क्या है? मुझे लगता है आपको जीवन में सबसे पहले यही करना चाहिए. शादी करने की सही उम्र क्या है? यह सामाजिक स्थितियों से तै होता है और सबसे बढ़कर, यह विचार आपको इसलिए आते हैं. क्योंकि जब आप 10, 11, 12 या शायद 13 के भी रहे होंगे, तब आप ठीक थे. फिर अचानक, हॉर्मोन्स का ये रासाइनिक मिश्रण आपके सिस्टम में पैदा हो गया. अब आप देखते हैं, और अचानक हर कोई अलग दिखने लगता है. एक बार ऐसा हुआ, शंकरन पिल्ले एक पार्टी में गए. और वहां से आकर उन्होंने, अपनी पत्नी से कहा, तुम्हें पता है? शराब तुम्हें बहुत सुन्दर बना देती है. पत्नी ने का, पर मैंने तो एक बून भी नहीं पी. तुम्हें नहीं, मैंने पी ये. तो, कुछ हॉर्मोन आपके सिस्टम में घुज गए, और अचानक सब कुछ अलग दिखने लगा. जब ये हॉर्मोन आपके सिस्टम को छोड़ देता है, तब आप अपनी अतीत को देख कर सोचते हैं, क्या मैंने ये सारी चीजें की? उनके आने से पहले भी ये इसी तरह दिखता था, उनके जाने के बाद भी सब इसी तरह दिखता है. उस बीच के अंतराल में, जब आपके भीतर चोट होती है, तो आचानक सब को छलग दिखने लगता है. बहुत कम मनुष्य इस चुभन को दर किनार कर पाते हैं, और जीवन को वैसा ही देखते हैं, जैसा वो है, और तब वो इस चुभन का उसी हद तक भोग करते हैं, जहां तक ज़रूरी है, बाकी सब को यही चलाती है, वो अपने जीवन को इसी के इर्द गिर्द आकार देते हैं तो सन्यास का अर्थ बस यही है कि आप अपने जीवन को आपके सिस्टम पर होने वाले रसायनों के अस्थाई प्रभाव के आसपास नहीं गड़ रहे ये थोड़ा सा नशा है अचानक सब को छलक दिखने लगता है तो मुझे इन चीजों से परे कब जाना चाहिए सन्यास दमन या नकारने की प्रक्रिया नहीं है ये पार जाने की प्रक्रिया है तो आपको पार कब जाना चाहिए जितना जल्दी हो सके हाँ, आपको दमन कप करना चाहिए, कभी नहीं क्योंकि दमन कोई समाधान नहीं है परे जाना समाधान है परे जाना सिर्फ समाधान नहीं है ये उससे कहीं परे है, ये समस्या से भी परे है तो जब भी हम अपनी सीमाओं में फस जाते हैं हम यह सोचने लगते हैं कि यह सीमा ही इकलौती सचाई है। यह सीमा इकलौती सचाई नहीं है। आपको यादी है कि जब आप बच्चे थे, तब कामुकता नहीं थी और इससे परे जाने की कोई बात नहीं होती थी। है कि नहीं? हाँ? तो ये एक बीच का दौर है आपके भीतर होने वाली सभी अजीब चीजों का और आपके दिमाग में चलने वाले रोमेंटिक विचारों का विश्वास मत कीजे प्रकृती चाहती है कि आप बस बच्चे पैदा करें अगर ये आपको प्रिरितना करें तो आप ऐसा नहीं करेंगे बच्चे के जन्म के दौरान दर्द होता है पर फिर भी हमारी आबादी बहुत ज़्यादा है अगर भीतर से परियाप्त प्रेणा नहीं होती तो ऐसा नहीं होता आपको भीतर से चुभोया गया है भीतर से धोखा दिया गया है जब आपके हॉर्मोन्स आपकी बुद्धी पर कबजा कर लेते हैं तब आप जो भी देखेंगे आपको केवल वही दिखाई देगा उससे परे जाने के लिए एक तरह की जागरूपता और क्षमता जरूरी है बात नकारने की नहीं है बात उससे परे देखने की है जब आप उससे परे देख लेते हैं तो आप उसकी सीमाओं को समझ जाते हैं जो सीमित है उससे सीमित तरीके से ही संभालना चाहिए आपको उसके लिए अपना पूरा जीवन लगाने की जरूरत नहीं है है ना आपके जीवन के एक छोटे से पहलू पर सिर्फ उतना ये ध्यान दिया जाना चाहिए अगर वो आपकी चेतना में फैल जाए तो ये एक अपंग जीवन बन जाएगा तो यही समझ सन्यास है और जब आप में पार जाने की एक शमता हो तो हाँ तो अब आप ये भी जानना चाहते हैं कि मृत्यू के बाद क्या होता है मुझे लगता है कुछ चीजें आप अनुभव से ही अच्छे से जान सकते हैं शादी की तरह ये अनुभव से ही सबसे अच्छी तरह जानी जाती है कोई आपको लाखों बाते बताएगा पर वो सच्चा ही नहीं है है ना अगर आपको कोई ऐसा मिलता है जो एक गुरू है या ये उसका दावा है तो तुरंट सबसे पहली चीज जो आप पूछते हैं जीवन क्या है? मृत्यू क्या है? मैं चाता हूँ कि आप अपने सवाल को थोड़ी गहराई से समझें और देखें कि आप क्या पूछ रहे हैं आप पूछ रहे हैं मेरे जीवन की प्रकृती क्या है? है की नहीं? जब आप पूछते हैं मृत्यू क्या है? मैं कहां जाऊंगा? तो आपका प्रश्ण है कि इसकी प्रकृती क्या है? इस शरीर के बाद क्या होगा? तो आप पूछ रहे हैं, मैं कौन हूँ? मैं पूछता हूँ, आप मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? देखे, अगर आप सड़क पर जाएं और किसी से पूछे हैं, आप कौन हैं? तो ठीक है. अगर आप सड़क पर जाकर किसी से पूछते हैं, मैं कौन हूँ? तो आप तुरंद गिरफतार हो जाएंगे. ये सिंसनाटी एरपोर्ट पर हुआ. लोग चेक-इन काउंटर पर चेक-इन करने के लिए कतार में खड़े थे, एक आदमी आयां, और पूरी लाइन पार करते हुए, सीधा काउंटर के पीछे घड़ी महिला के पास जा पहुचा, और उसने कहा, सर, कृपया जाकर लाइन में खड़े हो जाईए, सभी लाइन में हैं. उसने कहा, नई, नई, मैं जल्दी में हूँ, कृपया मुझे चेक-इन कर लीजे, महिला भूली, सभी जल्दी में कृपया लाइन में खड़े हो जाईए, फिर उसने अपनी आवाज हूची किया और कहा, क्या आप जानती है, मैं कौन हूँ? महिला ने तुरंथ माइक्रोफोन उठाय और कहा, यहाँ एक आदमी है जो नहीं जानता कि वो कौन है, क्या कोई इनकी मदद कर सकता है? आप अभी जीवित हैं, अगर आप जानना चाहते हैं कि यह क्या है, तो आपको यहीं देखना चाहिए, कहीं और नहीं, तो बतकिस्मती से आप मेरे साथ हैं, अगर आप सही तरह के अध्यात्मिक लोगों के साथ होते, तो उन्होंने तुरंट आप से कहा होता, आप आत्मन हैं, आप हर जगा व्याप्त हैं, आप सदा हैं, आप ये हैं, आप ईश्वर का रूप हैं, आप मुझसे यह वकवाद सुनना चाहते हैं? उन्होंने आपको ये सारी चीज़ें बताई होंगी, अब ये मत सोचिए कि मैं आपको ब्रहमित कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे ये कोशिश करने की जरुरत नहीं हैं, आप पहले से ही ब्रहमित हैं, क्या मुझे उस दिशा में कोई कोशिश करने की जरुरत हैं? मुझे कोशिश करने की जरुरत नहीं हैं, आप पूरी तरह ब्रहमित हैं, है ना? पर ब्रहम में होना एक बहतर अवस्था है, बजाए मूर्खता पूर्ण निशकर्शों के. विवकूफी भरे निशकर्ष निकालने की बजाए ब्रहमित होना एक बहतर अवस्था है निशकर्ष मतलब मृत्यू ब्रहम मतलब अभी एक संभावना है हाया ना ब्रहम का अर्थ है अब भी संभावना है आप अब भी खोज रहे हैं निशकर्ष मृत्यू है आप खत्म हो गए आपका मामला खत्म हूँ मैं आत्मन हूँ, आपकी कहानी खतम. तो मृत्यों में क्या होता है? हमें कुछ समय में पता चल जाएगा. इस समय अभी क्या हो रहा है? अगर आप एक केला खाते हैं, तो केला इनसान बन जाता है. अभी कुछ आसाधारन हो रहा है, है न? चल ये पता लगाते हैं, अभी क्या हो रहा है? यहां अंदर कुछ है, जो ब्रेड केक टुकडे को इनसान बना सकता है. हमें जरूर पता लगाना चाहिए कि अभी क्या हो रहा है. अगर आप अपने अस्तित्यों की भौतिक्ता से परे कुछ अनुभव करें, कि अभी क्या हो रहा है, तो शरीर खत्म हो जाने के बाद भी आपको पता होगा कि क्या हो रहा है. अगर आप उसे अभी नहीं जान पाते, तो आप कैसे जानेंगे कि मृत्यू के बाद क्या है? तो अगर आप तसली या मन बहलाने के लिए आध्यात्मिक्ता की खोज कर रहे हैं तो आप गलत जगे आ गए हैं मैं कोई मनोरंजन करने वाला नहीं हूँ नहीं मैं कोई तसली बेचने वाला हूँ अगर आप समाधान खोज रहे हैं तो हम आपके चलने के लिए एक मार्क बना सकते हैं, कोई जवाब नहीं, आप समझे, आपके किसी भी सवाल के लिए मेरे पास कोई जवाब नहीं है, अगर सवाल सच्चा है, अगर सवाल खरा है, अगर अग्यान की पीड़ा आपको बेचैन कर रही है, अगर नहीं जानने की पीड़ा सच में आपको परिशान कर रही है, तो मैं आपको एक तरीका दे सकता हूँ, मैं आपको समाधान खुजने का तरीका बता सकता हूँ, पर मेरे पास कोई जवाब नहीं है, क्योंकि सारे जवाब बस कहानिया हैं, जो या तो आपको तसल्ली देंगी, या आपका मन बहलाएंगे.